हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है मेरे kitchen में। तो आज हम बनाएंगे आलू की मेरी सबसे फेवरेट रेसिपी, जिसको बनाने के लिए हमें न तो टमाटर की ज़रूरत है, न ही ज़्यादा मेहनत और न ही घंटों kitchen में खड़े होने की ज़रूरत। आपने आलू की बहुत सारी रेसिपी बनाई होगी, पर आज की रेसिपी सबसे अलग है। न ज़्यादा सामान की ज़रूरत, न ही ज़्यादा कटिंग और चॉपिंग, और स्वाद ऐसा कि होटल और ढाबा वाले भी फेल हो जाए। तो चलिए इस शानदार रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे 300 ग्राम प्याज को लच्छे और थोड़ा मोटे टुकड़ों में काट लिया है। इस रेसिपी में हमें आधा किलो छोटे साइज़ के आलू चाहिए। अगर आपके पास ये छोटे वाले आलू नहीं हैं तो जो बड़े वाले आलू होते हैं उनको भी इस तरीके से दो टुकड़ों में काट के ले सकते हैं। बस ध्यान देना है कि आलू को बहुत ज़्यादा छोटा नहीं कट करना है, इसे थोड़ा बड़ा ही रखना है। हाँ, आलूओं के अंदर हमें छेद ज़रूर कर लेना है ताकि अच्छे से इसके अंदर मसालों का फ्लेवर आ जाए और आलू बिल्कुल भी फीके फीके न लगे। तो सारे आलूओं को इस तरीके से मैंने छेद कर लिया है। सब्जी बनाने के लिए गैस पे cooker रखेंगे और इसमें लगभग एक चौथाई कप जितना मैंने सरसों का तेल डाला है। आप भी कोशिश करिएगा कि ये ये सब्जी सरसों के तेल में ही बनाएं, इससे सब्जी में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो गैस का फ्लेम या तो आप बंद कर दें या लो कर दें। और इसमें डालेंगे दो लाल मिर्च, दो तेज़पत्ते, थोड़े से खड़े गरम मसाले और आधा चम्मच मैंने इसमें जीरा डाला है। थोड़ा भूनने के बाद इसमें डालेंगे 15 से 20 लहसुन को दरदरा कूट के। लहसुन को काटने की ज़रूरत नहीं है, दरदरा कूट के डालेंगे। हल्का सा इसे मैंने भून लिया है। अब हम इसमें डालेंगे हमने जो प्याज काट के रखे थे वो, और प्याज को हमें बहुत ज़्यादा भूनने की यहाँ ज़रूरत नहीं है, बस तेल के साथ इसे अच्छे से हमें मिला लेना है। अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच मैंने इसमें काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाला है। आधा चम्मच हमने इसमें नमक डाला है। इस रेसिपी के अंदर हमें दो बार नमक डालना है, तो अभी मैंने प्याज के हिसाब से ही नमक डाला है। इन मसालों को भूनने की ज़रूरत नहीं है, एक बार हम अच्छे से प्याज के साथ इन्हें मिक्स कर देंगे। गैस का फ्लेम लो कर देंगे और cooker का ढक्कन लगा के इसे एक सीटी आने तक लो फ्लेम में हमें पका लेना है। आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, प्याज बिल्कुल भी नहीं जलते हैं। हमने जो नमक डाला था उससे प्याज अच्छे से गल जाते हैं। तो एक सीटी आने के बाद मैंने गैस बंद कर दिया था और cooker जब थोड़ा ठंडा हो जाएगा तो इसके ढक्कन को हम हटा लेंगे। आप देख सकते हैं कि प्याज अच्छे से गल गया है। इसे हम एक बार अच्छे से चला लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे, मैंने दो खड़े लहसुन लिए हैं। लहसुन के मोटे वाले ऊपर के छिलके को हटाने के बाद मैंने अच्छे से इसे धो लिया था। इस सब्जी के अंदर प्याज और लहसुन का स्ट्रॉन्ग फ्लेवर आता है, तो आप इस तरीके से लहसुन ज़रूर डालिएगा। साथ ही डालेंगे एक इंच अदरक और दो हरी मिर्च को दरदरा कूट के।
इसी के साथ मैंने आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और एक चम्मच मैंने इसमें धनिया पाउडर डाला है और मसालों को हमें थोड़ा सा चलाते हुए भून लेना है। तो इन मसालों को मैंने एक मिनट तक चलाते हुए भून लिया है। अब हम इसमें डालेंगे दो छोटी चम्मच मीट मसाला। यहाँ पे आप किसी भी ब्रांड का मीट मसाला डाल सकते हैं और अगर आपके पास मीट मसाला नहीं है तो यहाँ पे इसके जगह पे आप एक चम्मच गरम मसाला पाउडर भी डाल सकते हैं, उससे भी सब्जी में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो यहाँ मैंने दो चम्मच पानी भी डाला है ताकि मसाले अच्छे से भुन जाए। जिसमें मैंने अदरक कूटा था उसी को धो के यहाँ पे मैंने पानी डाला है और मसालों को तेल अलग हो जाने तक या फिर दो से तीन मिनट तक मैंने इसे अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे आलू और आलू के साथ ही हम इसमें नमक भी डाल देंगे। तो एक छोटी चम्मच मैंने यहाँ पे नमक डाला है। नमक डाल देने से, इस समय नमक डालने से आलू में, आलू बिल्कुल भी फीके फीके नहीं लगते हैं, आलू में अच्छे से फ्लेवर आ जाता है। तो आलू को मसालों के साथ मैंने यहाँ पे एक से डेढ़ मिनट तक चलाते हुए भून लिया है। मसाले भी अच्छे से अब भून गए हैं और अब हम इसमें पानी डालेंगे। तो इसमें ग्रेवी बहुत ज़्यादा हमें पतला नहीं रखना है, थोड़ा गाढ़ा ही रखना है। तो मैंने यहाँ पे एक गिलास पानी डाला है। एक बार और अच्छे से इन्हें चला लेना है हमें। और अब हम cooker का ढक्कन लगा देंगे और गैस का फ्लेम हमें मीडियम कर देना है। मीडियम फ्लेम में इन्हें दो सीटी आने तक हमें पका लेना है। तो दो सीटी आने के बाद मैंने गैस बंद कर दिया था। cooker जब ठंडा हो जाए तो उसका ढक्कन हटाएंगे हम। तो अब आप देख सकते हैं कि ये सब्जी कितनी शानदार दिख रही है, पर अभी सब्जी पूरी तरीके से नहीं पकी है। अभी मैंने गैस फिर से ऑन कर दिया है और इसमें आधा छोटा चम्मच मैंने गरम मसाले का पाउडर डाला है। अच्छे से मसालों को मिलाएंगे, गैस का फ्लेम लो कर देंगे और कढ़ाई को ढक के हमें लो फ्लेम में तीन से चार मिनट तक और इसे पका लेना है। तो देखिए तीन चार मिनट हो गया है और ये सब्जी अब बनके रेडी हो गया है। एक बार मैं आपको आलूओं को तोड़ के दिखाती हूँ कि आलू कितने अच्छे से कुक हो गए हैं और ये आलू में अंदर तक गरम मसालों का फ्लेवर आ जाता है। बहुत ही टेस्टी ये आलू और pyaj ki sabji बनके रेडी हो गई है। लास्ट में गैस बंद करने से पहले मैंने थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाला है। बिना हरा धनिया डाले भी आप इस सब्जी को परोस सकते हैं, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इस सब्जी का। और जो लोग नॉनवेज खाते हैं या फिर नहीं खाते हैं उनको भी ये सब्जी बहुत ही शानदार लगेगा। सब्जी जब थोड़ी ठंडी हो गई तो देखिए थोड़ी सी गाढ़ी भी हो गई है। और इस सब्जी को आप रोटी या चावल किसी के साथ भी परोस सकते हैं। ये एक ऐसी सब्जी है जिसको देख के किसी के भी मुंह में पानी आ जाए, इतना स्वादिष्ट। और इसमें मसालों का जो फ्लेवर आता है ना, उसके कहने ही क्या। बिना टमाटर के ही बहुत ही लाजवाब, बहुत ही स्वादिष्ट ये सब्जी बन के रेडी हो गई है। कम सामान में बहुत ही अच्छा स्वाद। आप भी इस सब्जी की रेसिपी को ट्राई ज़रूर करिएगा। साथ ही मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आज की रेसिपी कैसी लगी। मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक करिएगा, फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर करिएगा। मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। ऐसी एक नई रेसिपी के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्ते।